आपको Natural Gas के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में Natural Gas के ऊपर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की और डेली बेस के ऊपर Intraday लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा तो कोई भी चार्जेस नहीं है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। काफ़ी दिन से देखोगे तो ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर आपको यहाँ पे एनजी के ऊपर देखने को मिल रहा है। डे बाय डे के ऊपर सेलिंग प्रेशर मिल रहा है। ऐसे छोटा मोटा सेलिंग प्रेशर नहीं है, चार से लेके पाँच पाँच परसेंट दस दस परसेंट का डाउन सर्किट लगते हुए आपको एनजी के ऊपर देखने को मिल रहा है। काफ़ी वोलेटिलिटी देखने को मिल रहा है, अपसाइड भी देखने को मिल रहा है, डाउन साइड भी देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पे देखोगे तो सपोर्ट के आसपास ट्रेडिंग करते हुए देखने को मिल रहा है एनजी, तो क्या यहाँ से बाय करके चल सकते हैं या अगेन यहाँ से गिरावट आपको एनजी के ऊपर देखने को मिल रहेगी। तो ये सबसे पहले मैं डॉलर इंडेक्स के ऊपर एनालिसिस करूंगा, उसके बाद एमसीएक्स मार्केट के ऊपर यहाँ पे एनजी के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करता हूँ, तो देख लीजिए ये बिल्कुल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल के आ रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। कैसे बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो बताऊंगा, क्योंकि देख लीजिए थोड़ा सा मैं जूम आउट करता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए एक बार टच किया था, फिर अपसाइड गया था, यहाँ पे दोबारा टच किया, फिर ऊपर गया, यहाँ पे दो तीन बार टच किया, फिर ऊपर गया, और यहाँ पे चौथी बार सेम प्राइस पे आते हुए देखने को मिल रहा है। तो क्या हम यहाँ से बाई करके चल सकते हैं क्या? बिल्कुल यहाँ पे क्लियर एनालिसिस मैं टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। रही बात जो भी एनालिसिस बताता हूँ मैं, ये कोई मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हूँ, जो एनालिसिस करूंगा वो हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। लेकिन ध्यान में रखें एनजी के ऊपर मैं खुद Intraday लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ, तो डेली मैं एनजी का लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ, उससे से मुझे आइडिया लग जाता है कि मार्केट कहाँ पे जाना चाहता है, ऊपर जाना चाहता है या नीचे जाना सकता है, गिरावट कहाँ तक मिल सकती है। ये सारा एनालिसिस मैं Intraday का प्रोवाइड कराता हूँ। रही बात होल्डिंग बेस भी एनालिसिस आपको मिलता है तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, one of the best analysis, एकदम फ्री, आपको कोई भी चार्जेस नहीं है। अभी बात करेंगे एनजी की फाइव पॉइंट लाइव मार्केट में देखोगे तो फाइव पॉइंट फोर जीरो के आसपास अभी लाइव मार्केट, तो लाइव मार्केट की बात करेंगे तो फाइव पॉइंट फोर सिक्स के आसपास अभी लाइव ट्रेडिंग हो रहा है। लगभग लगभग पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ पे लेटेस्ट हाई लगा था, देख लीजिए सेवन डॉलर के आसपास इसका लेटेस्ट हाई लगा था। हाई की बात करेंगे, लेटेस्ट हाई से जो गिरावट देखने को मिल रही है ऑलमोस्ट यहाँ पे तेईस परसेंट के आसपास कंप्लीट गिरावट हो चुकी है। टॉप से देखोगे, इसके पहले वाला जो हाईएस्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा था वहां से देखोगे तो बत्तीस परसेंट की करेक्शन देखने को मिल रही है। और टॉप से देखोगे, मतलब जो हाईएस्ट टॉप लगा था वहां से देखोगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे सैंतालीस के आसपास, सैंतालीस परसेंट के आसपास गिरावट हो चुकी है। अभी ध्यान में रखना, बहुत स्ट्रांग सपोर्ट है, तो अभी यहाँ पे सेल तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए और बाय भी आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो करना क्या है, करना यह है कि इसके ऊपर आपको बाय की पोजीशन बनाना है। किसके ऊपर? फाइव पॉइंट एट जीरो के डॉलर के ऊपर आपको बाय की पोजीशन बनाना है, तब तक आपको बाय की पोजीशन नहीं बनाना है। और फाइव पॉइंट एट जीरो के ऊपर बाय की पोजीशन बनाते हो तो टारगेट आपके लिए रहेंगे सिक्स पॉइंट एट जीरो और स्टॉप लॉस रहेगा आपको फाइव पॉइंट टू जीरो के नीचे क्या रहेगा, स्टॉप लॉस रहेगा। तो ये एनालिसिस रहेगा जिसको फ्रेश बाय करना है उसके लिए।
अभी बात करेंगे जो सेल करना चाहते हैं वो कहाँ पे सेल कर सकते हैं, तो इस लेवल पे कोई भी सेल की सलाह बिल्कुल नहीं है। हाँ, आप सेल पे बैठे हो तो प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, और कोई यहाँ पे बाई साइड पे एवरेज करना चाहते हैं तो 5.80 के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करता तब तक आपको यहाँ पे एवरेज की पोजीशन नहीं बनाना है। तो ये एनालिसिस रहेगा आपको आने वाले दिनों में डॉलर इंडेक्स के ऊपर एनजी का। अभी हम बात करेंगे एनजी का जो mcx मार्केट है उसके ऊपर एनालिसिस करेंगे कि mcx मार्केट के ऊपर डेली कैंडल के बेस के ऊपर कैसा सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहे हैं। तो यहाँ पे भी देख सकते हो बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट निकल के आ रहा है अभी 460 के आसपास। अभी जो लाइव चल रहा है बिल्कुल 460 के आसपास चल रहा है और चार सौ बावन का यहाँ पे बिल्कुल स्ट्रांग ही सपोर्ट निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे देख लीजिए चार सौ बावन का जो स्ट्रांग सपोर्ट है वो अभी ले सकता है क्या, तो जब तक इसके ऊपर सस्टेन नहीं करता 490 के ऊपर डेली कैंडल के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करता तब तक आप फ्रेश बाय मत करिए, क्योंकि यहाँ पे 490 का जो लेवल्स आ रहा है वो अभी रेजिस्टेंस का काम करेगा और रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा तभी आपको यहाँ पे बाय की पोजीशन बनाना है। इसके ऊपर बाय की पोजीशन बनाइए, 450 का स्टॉप लॉस लगाइए और चार पाँच सौ पचास के टारगेट के लिए पोजीशन आप होल्ड करिए। बाय कब करना है, 490 के ऊपर बाय करना है, तब तक आपको बाय नहीं करना है। जो ऐड करना चाहते हो, जो पोजीशन बाय पे बैठे उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है, जब तक वो 490 के ऊपर नहीं जाता तब तक आपको ऐड भी नहीं करना है पोजीशन, और ऐड करते हो तो आपको लिए स्टॉप लॉस रहेगा 450 का। तो 450 के स्टॉप लॉस के साथ आप बाय की पोजीशन बना सकते हो, लेकिन 490 के ऊपर जब तक नहीं जाता तब तक आपको बाय की पोजीशन नहीं बनाना है, और 490 के ऊपर जाएगा तो 550 से लेके 570 के टारगेट के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। अभी बात करेंगे जो सेल पे बैठे हैं उनको क्या करके चलना चाहिए। बिल्कुल यहाँ पे पोजीशन अभी एग्जिट कर लीजिए, बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल रहा होगा तो एग्जिट कर लीजिए। अभी बिल्कुल मार्केट सपोर्ट के आसपास है, कल हो सके गैप अप ओपनिंग हो जाए या गैप डाउन ओपनिंग हो जाए, किसी को कुछ भी नहीं पता है। सेल करना चाहते हैं वो कहाँ पे सेल कर सकते हैं, तो जो फ्रेश सेल करना चाहते हैं तो इस लेवल पे कोई भी सेल की सलाह बिल्कुल नहीं है। वेट करिए, यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढने की कोशिश करिए। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में एनजी के ऊपर। ये जो एनालिसिस बताया ये मेरा सेल्फ एनालिसिस है, मैं कोई सेपरेट एनालिसिस नहीं, वो जो एनालिसिस करूंगा वो 100% सही रहेगा। बिल्कुल जो एनालिसिस बताया लेवल्स याद रखिए, उस लेवल के ऊपर आप ट्रेड करिए, बिल्कुल आपको टारगेट अचीव होते मिलेंगे। इंट्राडे का लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट लेवल में वहाँ पे एनजी का प्रोवाइड कराता हूँ। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।